Hello everyone, this is Shalini and you are watching your own educational channel ग्यान की मोधी Dear viewers, हम आज के वीडियो में नागरिक शास्तर कक्षा 6 से 5 में पार्ट का अभ्यास कारे करेंगे जिसका शीर्शक है जिला प्रशासन तो आएए देर के इस बात की है, हम शुरू करते हैं पहले प्रश्न से और पहला प्रश्न है, जिले के प्रमुख अधिकारी कौन-कौन है उत्तर लिखिए, जिले के प्रमुख अधिकारी निम्न लिखित होते हैं पहला, जिला अधिकारी दूसरा, जिला नियाधीश तीसरा, वरिष्ट पुलिस अधिक्षक चौथा, मुख्य चिकित्सा अधिकारी पांचवा, जिला बेसिक सिक्षा अधिकारी छटा, मुख्य विकास अधिकारी और साथवा, जेलर दूसरा प्रशन लिखिए, जिला प्रशासन के कारे लिखिए उत्तर लिए जिला प्रशासन के निम्नलिखित कारे होते हैं जिले में शान्ती और विवस्था बनाए रखना भूमी विवस्था जैसे भूमी माप, खसरा, खतोनी का रख रखाओ वा लगान की वसूली करना नागरिक सुविधा वा सभी को विकास के समान अवसर देना हम सभी के लिए पानी, बिजली, सडक, स्वास्थे एवं सिक्षा की सुविधा आवश्यक है सभी जीवन की सुरक्षा चाहते हैं इन कारियों के लिए जिले में बहुत से सरकारी वे भाग, अधिकारी वा कर्मचारी होते हैं तीसरा प्रशन लिखिए लोगों के जानमाल की सुरक्षा कौन करता है चोटा सा प्रशन है लिखिए लोगों के जानमाल की सुरक्षा पुलिस अधिक्षा करता है चौथा प्रश्ण जिले में बीमारियों की रोग थाम व परिवार कल्यांड सम्मंदी कारे कौन देखता है? उत्तल लिखिए जिले में बीमारियों की रोग थाम व परिवार कल्यांड सम्मंदी कारे मुखित चिकित साधिकारी देखता है हमारा पांचवा प्रिश्ण है जिले में प्रात्मिक सिक्षा की विवस्था कौन करता है उत्तर लिखिए जिले में प्रात्मिक सिक्षा की विवस्था जिला बेसिक सिक्षा अधिकारी करता है हमारा छटा अभ्यासकारी है रेक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए जिले का कामकाज देखने वाला जिलाधिकारी होता है जेलों में कैदियों को सुधारने का प्रयास किया जाता है जिले में माध्यमिक सिक्षा की विवस्था जिला बेसिक सिक्षाधिकारी करते हैं साथवा प्रश्न है जिले की विवस्था के लिए जिल अधिकारी को किस-किस का सहयोग आवश्यक है इसका उत्तर लिख सकते हैं जिले की विवस्था के लिए जिला न्याय अधिश, पुलीस अधिक्षक, मुखे चिकितसा अधिकारी जिला बेसिक सिक्ष अधिकारी, मुख्य विकास अधिकारी, जेलर तथा जिले के लोगों का सहयोग आवश्चक होता है बढ़ते हैं अपने अगले अभ्यासकारे की ओर जिसकी संख्या है आठमी, सही उत्तर के सामने सही का चिन्ह लगाईए अबजेक्टिब टाइप कोश्चन्स हैं पहला है जिले में प्रात्मिक सिक्षा की विवस्था करते हैं ऑप्शन्स हैं आयुक्त, जिला बेसिक सिक्ष अधिकारी, जिला धिकारी, मुख्य विकास अधिकारी और सही उत्तर पर निशान लगाईए जिला बेसिक सिक्षा दिकारी दूसरा प्रिश्ण है जिले में परिवार कल्यान के कारिक करवाता है और सही विकल्प पर निशान लगाईए मुख्य चिकित्सा दिकारी ते स्टुडेंट्स आपका अगला अभ्यास कारे है जो आपको स्वैम करना है इस वीडियो को देख रहे कितने ही स्टुडेंट्स कई जिलों के हो सकते है तो आप अपने जिले के एकॉर्डिंग नाम लिखिएगा मैं क्योंकि फरुखावाद की निवासी हूँ तो मैं अपने फरुखावाद जिले के एकॉर्डिंग यहाँ पर नाम दे रही हूँ इसलिए ये नाम भिन भिन हो सकते है आप ध्यान रखिए आप अपने जिले के according नाम लिखेंगे फरुखाबाद जिले के जिला धिकारी का नाम है यहां के निकटम थाने का नाम है कोत वाली फरुखाबाद फरुखाबाद के मुखे चिकित्सा धिकारी का नाम है डॉक्टर सतीश चंद्रा और अन्तिम प्रश्ण है फरुखाबाद जिले के मुख्य अधिक्षक का नाम क्या है? और उत्तर लिखे श्री अशोक कुमार मीना Dear viewers, आपकी सुविधा के लिए मैं बार-बार ये बता रही हूँ कि ये चारो प्रश्ण मैंने फरुखाबाद जिले के हिसाब से बताया है आप अपने जिले के एकॉर्डिंग जिला दिकारी का नाम, वहां के निकट्तम थाने का नाम, मुख्य चिकित्सा दिकारी का नाम तथा आपके जिले के हिसाब से पुलिस अधिक्षक का नाम लिखिएगा तभी आपका उत्तर सही माना जाएगा ये उत्तर वर्तमान में फरुखाबाद के एकॉर्डिंग सही उत्तर है Dear viewers, यहीं पर समाप्त होता है हमारा ये अभ्यासकारे हम मिलेंगे अगले वीडियो में एक नए अभ्यासकारे के साथ तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो शियर कीजिए ताकि अन्य बच्चे भी लाबानवित हो सकें खूब पढ़ें, खूब बढ़ें Thank you